बद्ध पद्मासन पद्मासन की स्थिती में पैरों को हाथों द्वारा पीट के पीछे से पकड़ने पर शरीर को बांधने जैसी स्थिती बनने के कारण इसे बद्ध पद्मासन कहते हैं बद्ध पद्मासन के अभ्यास के लिए सर्वप्रथम दंडासन की स्थिती में बैठ जाएं इसके पश्चात दोनों पैरों को मोड़ कर पद्मासन लगाएं पद्मासन की स्थिती में कमर सीधी रखें और अग दोनों हाथों को पीट के पीछे से घुमाते हुए बाएं पैर का अंगूठा बाएं हाथ से पकड़ें वह दाहिने पैर का अंगूठा दाहिने हाथ से पकड़ें और कमर को सीधी रखते हुए कुछ देर इस अवस्था में रुकें इसके पश्चाद वापस आने के लिए दोनों हाथों को धीरे धीरे पुनहा पूर्व स्थिती में ले आएं और पदमासन खोल कर दोनों पैरों को सामने की ओर फैला दें वह विश्राम अवस्था में आ जाएं अने दोजा दो हाथों को धुटा एंच सामने की लिए इस दोल को यह इवस्था है ले जाएं